Good morning students, welcome to Disha Hindi classes. बच्चों, आज हम यह जानेंगे कि फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी या सेकंड लैंग्वेज हिंदी हो, 10th class में हमें 10th class Hindi में टेन बाई टेन आने के लिए क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ना है और किस तरह हमें पूरा प्रिपरेशन करना है, इस वीडियो में मैंने बताया है। तो जानेंगे, पहले हमें हर एक पाठ का कवि परिचय पढ़ना है और उसके बाद हर एक पाठ के सारांश पढ़ना है और उसके बाद प्रश्नोत्तर पढ़ना है। और vyakaran में आपको जो टॉपिक्स पढ़ना है मैं यहाँ पर वन बाय वन बताऊंगी। पहले आपको शब्दार्थ, पूरे पाठों के शब्दार्थ पढ़ना है, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, वचन, वचन में एक वचन, बहुवचन यह भी पढ़ना है। लिंग में स्त्रीलिंग, पुल्लिंग कैसे पहचाने जाते हैं, किस तरह लिखा जाता है, यह भी देख लेना है आपको। संधि, संधि के प्रकार कितने हैं और उसके भेद, वह सारे आपको पढ़ना है। अगला टॉपिक है समास। समास के, समास में कितने प्रकार हैं और उनके उदाहरण सहित सम-, समास विग्रह किस तरह किया जाता है यह सीखना है। कारक, कारक के भेद और भाषा भेद में आपको संज्ञा, संज्ञा के भेद भी पढ़ना है, सर्वनाम, सर्वनाम के भेद भी पढ़ना है, विशेषण, विशेषण के भेद, क्रिया, क्रिया के भेद और क्रिया विशेषण के भेद और समुच्चय बोधक और संबंध बोधक, ये सारे भाषा भेद है, इनके बारे में भी आपको पूरी जानकारी प्राप्त करनी होगी। और उसके बाद हम आते हैं काल। काल के प्रकार क्या है और काल में प्रकार और उसके भेद, यह भी आपको पढ़ना है। वाक्य, अर्थ की दृष्टि से वाक्य अलग है और रचना के दृष्टि से वाक्य अलग है। अर्थ की दृष्टि से आ-, आठ वाक्य है, आठ प्रकार के वाक्य है और रचना के दृष्टि से तीन प्रकार के वाक्य है। इनके बारे में भी आपको जानकारी प्राप्त करनी होगी। निपात शब्द किसे कहते हैं, निपात शब्द भी आपको पढ़ना है। मुहावरे, मुहावरे किस तरह पहचाने जाते हैं, मुहावरे और पद परिचय, पदबंध, यह 10th class के लिए है। पदबंध फर्स्ट लैंग्वेज में है, सेकंड लैंग्वेज में नहीं है। तो फर्स्ट लैंग्वेज के बच्चों को पदबंध सीखना है। और शब्दकोश, शब्दकोश यानी डिक्शनरी, डिक्शनरी में हम शब्द किस तरह लिखते हैं, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर, जैसे ए बी सी डी इस तरह जो शब्द होते हैं, उसी तरह हिंदी में भी आ, अ, इ, ई, इस तरह शब्द बनाए जाते हैं, वह भी आपकी सीखना है। वाक्यों में प्रयोग, एक शब्द दिया जाता है और उसे वाक्यों में प्रयोग करनी है। वाच्य, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य, ये भी सीखना है। उपसर्ग क्या है, प्रत्यय, और यह भी आपको सीखना है। तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, पुनरुक्ति शब्द, युग्म शब्द, भिन्नार्थ, यह सारे शब्दों के बारे में आपको जानकारी प्राप्त करनी होगी। अब अगला टॉपिक जो होता है भिन्नार्थ। भिन्नार्थ भी आपको पढ़ना है। छंद, अलंकार, यह फर्स्ट लैंग्वेज के बच्चों को आता है छंद और अलंकार। नारे, शुद्ध और अशुद्ध वाक्य, मतलब शुद्ध यानी करेक्ट वर्ड्स, अशुद्ध यानी जो शब्द में स्पेलिंग मिस्टेक होता है, इस तरह के शब्दों आपको पहचानना होगा। और छोटी की की प्रयोग किस तरह किया जाता है और बड़ी की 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 का प्रयोग किस तरह किया जाता है। की की इसका इन शब्दों का प्रयोग वाक्य में कब और कैसे प्रयोग किया जाता है यह भी आपको सीखना है। अब सेकंड पेपर में जब जाते हो तो वहाँ पर आपको पत्र लेखन, औपचारिक और अनौपचारिक, कर पत्र यानी पोस्टर भी सीखना है, सूक्तियाँ और संवाद, संवाद यानी कन्वर्जेशन, साक्षात्कार में इंटरव्यू में आपको प्रश्नावली तैयार करने के लिए कहा जाता है या तो पूरा साक्षात्कार लेने के लिए कहा जाता है। सूचना यानी नोटिस, आमंत्रण पत्र, इनविटेशन कार्ड, निबंध लेखन, भाषा भाषण लेख यानी स्पीच लिखने को भी कहा जाता है। और विज्ञापन, विज्ञापन माने जैसे हम एड्स देखते हैं न्यूज़पेपर में, उस तरह आपको विज्ञापन भी बनाना ज़रूरी है। तो बच्चों ये सारे टॉपिक्स अगर आप अच्छे से देख लोगे तो हिंदी में आपको टेन बाई टेन अवश्य आएंगे। तो बच्चों यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा, क्योंकि उन्हें भी मदद होगी। और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।